नमस्कार दोस्तों मैं सुवीं चीमा साथ करता हूँ आपका आज की एक नई वीडियो के अंदर आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही एक खास वीडियो है आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बायू प्रीट एवेंजर स्रीज के पैंसर टूरंचास टेक करेंगे साथ में आपको इसकी प्राइस के बारे में बताएंगे कि इस टेक्टर को आप किस प्राइस के अंदर खरीज सकते हैं और एक चीज में आपको बता दूँ इस टेक्टर के साथ आप क्या कुछ इंप्लिमेंट चला सकते हैं उसके बारे में आपको बताएंगे आज झाल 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 सबसे पहले चलिए वीडियो की सुरुआत करते हैं इसके लुक वाइज तो मैं लुक आपको इसका दिखाता हूँ यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो प्रीत की जो बैजिंग है यह क्रोम के साथ में दी गई है पीछे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर पैंसर और उडंचास की जो बैजिंग है यह भी काफी डिफरेंट स्टाइल के और डिफरेंट लुक के साथ में यहाँ पर दे रखी है फ्रेंट से अगर बात करें तो फ्रेंट में आप अगर देखते हैं इसके अंदर तो यहाँ पर प्रीत का जो लोगो है जो बैजिंग है वो यहाँ पर यह जो air है, air की cooling को भी अंदर engine तक ले जाने का काम करती है तो इससे जो cooling है वो भी कहीं न कहीं अच्छी करता है ट्रैक्टर लुक भी काफी attractive लगता है फ्रेंट से आप देखते हैं तो बिल्कुल एक aerodynamic size को save दिया गया है पहले जो लुक आता था वो इस तरीके का इसका नहीं आता था यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो इसके अंदर यहाँ पर आपको यह सार फिर antenna देखने को मिल जाता है और फ्रेंट में अगर आप देखते हैं तो इसके अंदर जो jerrycan weight है वो यहाँ पर दिया गया है यह आप लोग देख सकते हैं इसके उपर जो badging है वो प्रीट की badging आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है और यह जो weight है एक plate इसके अंदर 20 kg की एक plate लगाई यह है और total इसके अंदर 6 plate लगी होई है यानि कि एक control लगभग 20 kg के आसपास यह weight है और यहाँ पर पीछे भी आपको यह bumper type मिल जाता है जिसके ओपर यह fitting कर रखा है तो around इसके अंदर जो 2 control weight यहाँ पर front में दे रखा है जिसे कि आपका tractor lift ना हो यहाँ पर अगर मैं इसके बात करूँगा engine की यह दोस्तों आप लोग इसके अंदर देख सकते हैं जो bonnet इसके अंदर यह लगाया गया है बिल्कुल single piece bonnet है और यह जो bonnet है, यह hood bonnet है यहाँ पर आप लोग देखेंगे single gas instead इसके अंदर लगी हुई है जिसके दुरूई इसका bonnet है वो काफी easily open हो जाता है आपको कोई effort नहीं लगाना पड़ता है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे यह kilo क यहाँ पर दे रखा है जिससे कि आप अपने bonnet को काफी easily lock और unlock भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको फ्रेंट से दिखाता हूँ इसको तो आप देखते हैं इसके अंदर जो air cleaner है यह आपको dry type का air cleaner इसके अंदर देखने को मिल जाता है और पीछे की तरफ आप देखेंगे तो यह इसका radiator दे रखा है radiator इसके अंदर दोस्तो लोहे का radiator दिया गया है बात अगर दोस्तो इसके engine की कर लेते हैं यहाँ पर आपको प्रोपर जो है चार स्लेंटर का engine देखने को मिलता है जो की 65 थोस्तो पावर का दोस्तो यह engine है इसकी अगर engine की CC की में बात करूं तो 4087 CC का इसके अंदर यह engine लगाया गया है बोस के ही in-line fuel pump के साथ में आता है 105 mm का इसका जो है बोर है और 118 mm का इसका जो है स्टोक है इस engine का और यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो यह इसके अंदर आपको coolant के लिए अलग से container देखने को मिल जाता है जो की overflow के साथ में याता है जिससे कि आपको बार बार जो है इसके अंदर coolant वगेरा डालने की ज़रुत नहीं पड़ती यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो dualist के अंदर diesel filter आपको मिल जाते है पीछे की तरफ water separator आपको मिल जाता है जो की diesel से पानी को अलग करने का दोस्तों एक काम करता है और यह जो engine है इसके अंदर यह proper charge lander का engine है और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इसके जो बैजिंग है इसके ओपर दे रखी है यह जो engine manufacturing करती है company यह परीट का खुद का design किया हुआ engine है दोस्तों और यहाँ पर आप लोग देखेंगे इसके अंदर यह जो power steering है आपका इसके अंदर इसके लिए अलग से container लगा रखा है company ने जिससे की जो power steering का होई है वो बिल्कुल separate रहे और power steering की जो life है वो कही ना कहीं लंबे समय तक बनी रहे है यहाँ पर मैं आपको इसका manufacturing chart भी दिखा देता हूँ यह आप लोग देख सकते हैं इसके उपर 2021 model गए जो है manufacturing है इसकी date है बाग कि इसके उपर SFC वगएरा दोस्तो मैं अंसर नहीं कर रखे है तो यह चीज में आपको इसके उपर नहीं बता पाँगा बात करेंगे दोस्तो इसके front tire की तो इसके अंदर आपको जो आगे के tire हैं वो 9.25 के देखने को मिल जाते हैं और इसके अंदर खासित में आपको बताता हूँ जो आगे tire हैं इसके अंदर यह काफी अच्छी company बिगेटी के दे रखे हैं जो की आज के time में market leading company है यहाँ पर जो wheel का color है आप लोग देखेंगे प्रोपर यह white color नहीं है हलका सा इसके अंदर yellow shade आपको देखने को मिलता है और इसके अंदर जो steering है steering में आपको दिखायता हूँ जो steering दे रखा है इसके अंदर यह dual acting power steering आपको दे रखा है यहाँ पर यह पूरी तरीके से sealed तो नहीं है लेकिन काफी हद तक यह sealed है और यहाँ पर इसके अंदर आप grazing point दे रखा है जिसके तुरू आप इसके अंदर grazing वगएरा कर सकते हैं या करा सकते हैं इसके अंदर फ्रेंट एक्सल है यह भी काफी heavy duty इसके अंदर यह दे रखा है और मैं आपको इसका four wheel drive की जो road है वो भी दिखा रहता हूँ यह जो four wheel drive की road है दोस्तो यह company ने इस तरीके से इसको design किया है इसके engine के अंदर यहाँ पर cutting दी है इसके जो four wheel drive की road है वो इसके अंदर अंदर की तरफ से जाए और ground clearance के ऊपर कोई फरग ना पड़े अब बात कर लेते हैं दोस्तो इसके diesel tank की तो इसके अंदर आपको की लोग के साथ में आने वाला diesel tank की देखने को मिलता है diesel tank की अगर capacity की में बात कर लो दोस्तो तो इसके अंदर आपको सड़ सड़ लीटर के diesel tank देखने को मिल जाता है अब मैं आपको स्टार्ट करके इसके एक बार आवाज भी सुन वाने के गोसिस करता हूँ आपको इसके अवाज भी सुन बढ़ते हैं वैसे यह बिल्कुल साथ साथ में ही अपरेट करता है जैसे में आपको देखिए इस तरीके से हो गया है आपको सोह रहा हो गया है यह देख सके हैं आप लोग पूर मैं इसको काफी इसी जो है दूप्रेट करने में कि कोई आपको एफट नहीं लगाना पर आपको देखिए अपको दिख रहे होंगे बीडियो के इंदर यह आपको देख सकते हैं आपर यहां वाज एकिस के देख हो गया तो इसकी आपको दरिके से डूप उसमें अभी लिखे और इस इस के अब बहुत कर लेते हैं इसके गेर गोंस ही तो इसके अंदर आपको सुनिख्रोमाई बैटने को मिल जाता आ है आगे की हैंडल की बजाए लेफट साइड में रखा है जो कि काफी एजी रहता है जब हम इसको अपरेट करते हैं वह मैं आपको आगे दिखाऊंगा वीडियो के अंदर तो टोटल इसके अंदर बारही फोरवर्ड जाने के लिए गेर मिल जाते हैं और बारही रिवर्ड ज देखने को मिल जाती है जो कि fully adjustable seat है इसको आगे पीचे काफी अपit adjust कर सकते हैं और साथ ही साथ व us बाल्ट केमें जो साथ में seat weld आपको देखने को मिल जाती है जो की आपको इस रेनी के जाधा तरे टैक्टर वें नहीं मिलती इसको operate करके भी आपको दिखा रहा हूं आप देख सकते हैं सेटल के तुरू काफी easy हो जाता है टैक्टर को पीछे और आगे ले जाना आप देख पा रहे होंगे कोई मैंने गेर नहीं डाला सिधा मैंने शॉक्तल के लिवर को पीछे किया और टैक्टर पीछे जाना स्टार्ट हो गया और और same चीज मैं यहाँ पर करूंगा तो टेक्टर आगे जाना इस्टार्ट हो जाता है। यानि कि आपको same gear के अंदर जिस भी gear के उपचल रहे हैं, एड़ेस्टेवल आपको इसके अंदर हिज मिल जाता है उपनीचे काफी एजीली आप उसको एड़ेस्ट कर पाएंगे और यहां पर आप देखेंगे तो PTO का लीवर आपको पीछे की तरफ भी देखने को मिल जाता है जिससे कि आप अपनी PTO के अंदर मंचाही स्पीड ले स देखेंगे इसके अंदर 12V का सोगिट भी आपको मिल जाता है जैसे कि आप ट्रोली वागेरा में लाइट फिडिंग करना चाहते हैं तो काफी इजीली कर सकते हैं इस सोगिट के थ्रू और यहां पर आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको डूवल डिस्टिबिटर आपको देखने को मिल जाता है जो कि ड्राइवर की बिर्कुल रेंज में ही आ जाता है काफी इजी हो जाता है ड्राइवर को इसको ऑपरेट करना यहां पर और अब बात करेंगे दोस्तों इसके में पॉइंट की यानि के इसके लिफ्टिंग अबसेटी के बारे में उससे की बात करूंगा मैं लिफ्टिंग अबसेटी की तो इसके अंदर आपको 2400 किलोग्राम की भाईयों लिफ्टिंग अबसेटी देखने को मिल जाती है अब बात कर लेते हैं बाकी सारी चीज़ों की यानि के डैमेंसन और वेट की और टैनिंग रेडियस की तो इसके टोटल की अगर यहां पर मैं बात करूं भाईयो तो 2530 किलोग्राम के राउंड आपको इसका जो टोटल वेट है वो देखने को मिलता है अब मैं भाईयो बात कर लेता हूं इसके टैनिंग रेडियस की और आपको दिखा भी देता हूं इसका टैनिंग रेडियस की तो यहां पर हम बात कर लें तो 4900 का टैनिंग रेडियस लेता है एक्टर घूमने में जो कि आप अपनी स्क्रीन के ओपर देख पा रहे होंगे और भाईयो पावर स्टेरिंग का बेनिफिट आपको आप किलियरली इस वीडियो के अंदर देख पा रहे होंगे यह मिलता है कि आप जहां पर स्टेरिंग को टर्न कर देते हैं वहीं पर आपका स्टेरिंग रहता है ना इधर होता है उसके लिए एकुरेसी आप इस वीडियो में बिल्कुल चेक कर लेंगे कि एक टायर की जो गुड़ी होती है वो एक दूसरे को बिल्कुल टैच करके चल रही है जहां पर पिछला फि कर लेते हैं जो कि most popular agriculture implement है जाधर किसान भाई यूज़ करते हैं तो इसके उपर आप आठ से लेकर 9 फिट का रूटरिवेटर काफी इसके पिछे चला सकते हैं कल्टिवेटर की में बात अगर कर लूँ जिसको की देशी भास में टीलर भी बोला जाता है तो काफी इसके कहीं कहीं पर आप 15 के कल्टिवेटर भी इसके पिछे चला सकते हैं जहां पर ज्यादा रेतिली मिट्टी है तो वहां पर आप 15 के कल्टिवेटर पंद्रे टाइन के कल्टिवेटर भी काफी इसके पिछे चला सकते हैं हाइट सोल के उपर ये चीज थोड़ी सी कम हो जाती है क्योंकि वहाँ पर टेक्टर को ज़्यादा तागत लगानी पड़ती है क्हीचने में क्योंकि मिट्टी ज़्यादा हार्ड हो जाती है भाईयो अगर इसकी अगर मैं डीजल खपत की भी बात कर लेता हूँ तो एक मीडियम लोड के उपर ये 10 से लेकर 11 लिटर के एराउंड ये डीजल खाएगा जो कि एक मीडियम लोड के उपर मैं आपको इसकी डीजल खपत ये बता रहा हूँ भाईयो तो भाईयो ये जो डीजल खपत है एक आपको आवरेजन मैं बता रहा हूँ क्यूंकि diesel खपद agriculture implement और किसान के ऊपर depend करती है कि वह उसको किस तरीके से चलारा है और कौन से implement के ऊपर चलारा है तो वह चीज किसान के ऊपर भी depend करती है ये एक अनुमान मैंने आपको बता दिया है इसकी diesel खपद के बारे में अब भाईयो बात आ जाती है निकल कर इसकी price की यानि कि इस tactical को आप अगर खरीदना चाते हैं तो किस कीमत के अंदर खरीद पाएंगे तो भाईचे, आप बाद कर लेते हैं इस टैक्टर की प्राइस की तो इस टैक्टर की अगर मैं प्रोस 캐ब कर लूँ तो झाड़े 9,00,00,00 से लेकर 10,00,00 के राउंड आपको इसकी प्राइस देखने को मिलेगी अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं साथ में आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि इसी तरीके की नहीने वीडियोस आपको लगातार देखने को मिलती रहें और भाईयो वीडियो से जुड़ा अगर कोई भी आपके मन में सुझाओ या सवाल है तो आप बेज जिज़ा कमेंड बॉक्स में कमेंड करके हमसे पूछ सकते हैं अगर कोई भी चीज हमसे छूट गई है वीडियो के अंदर तो हम आपको कमेंड बॉक्स में उसका जवाब देने की जरूर कोसिस करेंगे इस वीडियो को यहीं पर करेंगे समापत भाईयों पसंद आईयों तो लाइक सस्क्राइब कर देना और फेस्बुक पर अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को भी फॉलो कर लें तो आगी यहाँ पर भी आप ऐसी ही नईने वीडियो देख पाएं फिर मिलेंगे भाईयो इसी तरिके की किसी और वीडियो को लेकर तब तक के लिए निर्दे की गहराईयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूरवक धन्यवाद